नमस्कार, मैं डॉक्टर जयश्री कुलकरणी, आज बैड फूड कॉंबेनेशन्स के बारे में महत्व पूर्ण जानकारी लेते हैं कुछ खाद्यबदार्थ ऐसे होते हैं, जो अकेले में तो बहुत गुणकारी होते हैं लेकिन उनका संयोग स्वास्थ के लिए अपायकारक होता है आयुर्वेद में वरनित, विरुद्ध आहर, खानपान मिशयक एक प्रमुक्सिधान्त है उदारणार्थ, खट्टे फल और दूद एक साथ लेना, विरुद्ध आहर, इनकमपेटिबल फुड है फलो की पचत क्रिया के लिए आवशक पाचक स्राव, दूद के पचन में सहायक पाचक स्रावों से भिन्न होते है अतह, दोनों को एक साथ खाने पर ये संयोग आंतों में दिर्ग काल तक पड़ा रहता है इससे पाचन तंत्र पर अतिरिक्त भार पड़ने से आमविश तयार होता है और रसर अक्तादी सप्त धातू दूशित होकर मलीन दोश बाहर निकालने को शरीर असफल होता है परिणाम स्वरूप पोशक तत्वों के शोषण एवं उर्जा अर्थाद शरीर शक्ती के निर्मान में रुकावटाती है कई रुगणों के क्लिष्ट दुश्च कित्से रोगों का मूल कारण विरुद्ध आहार ही होता है इसलिए अमलम पयसा सह विरुद्धम ये चरक संहिता का आदेश सभी को अवश्य पालन करना है इसलिए खट्टे फलो का मिल्कशेक अशक्त अपचन खासी बुखार संधिवाज जेसे रुगणों को खास करके सर्वदा वर्ज रखना चाहिए ध्यान रहे कच्चा आम खटा होने से दूद के साथ विरुद्ध होता है लेकिन पूरी तरह से पकर मीठा हुआ आम दूद के साथ विरुद्ध नहीं होता जल्द ही इस पर एक विस्तार से वीडियो करने वाली हो साथ ही खजूर भी दूद के साथ फिरुद्ध नहीं होता दूद वास्तव में पुरुणान होने से वैसे तो अकेला ही पिना चाहिए लेकिन अच्छी जोरदार या तेज भूग लगने पर घी के साथ भूने चावलों की खीर बना कर या खजूर के साथ मिला कर खाना एक सर्वोत्तम पोशक आहार है इसलिए आज हम खजूर का दूद बनाना सीखते है झाल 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 झाल